Hello and welcome you all to Let's Crack with Abhishek Gupta. तो जो daily MCQ practice series start की गई है उसकी आज ये 16 जून की वीडियो है। बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू प्रैक्टिस चल रही है। 20 क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिक्स क्वेश्चन होंगे, चाहे ये पॉलिटी के हों, इसमें कुछ geography के हो सकते हैं, कुछ हिस्ट्री के हो सकते हैं और कुछ इकोनॉमी के हो सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपके आगे आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे, चाहे वो UPSC का एग्जाम हो या Uttarakhand पीएस में हो या UPPSC का एग्जाम हो या UKSSSC हो, किसी भी तरह का एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हो, सभी एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कर ये एम सी क्यूज़ हैं। तो इन एम सी क्यूज़ को आप जरूर कवर करिए। गाइस बताना चाहूँगा, अगर आपने Lers crack it with Abhishek Gupta का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Lers crack it with Abhishek Gupta का free telegram channel भी है, तो इसको जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, सारे अपडेट्स यहीं पे आते हैं, तो इसको बहुत ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। गाइस बताना चाहूँगा, साथ में आप एक काम कर सकते हैं, अपनी प्रैक्टिस को अच्छा करने के लिए आप एक पेपर और एक पेन ले सकते हैं और जैसे ही क्वेश्चन आपके सामने आता है आप उस क्वेश्चन का आंसर खुद से लिख सकते हैं कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा। जब आप अपना आंसर लगा लेंगे उसके बाद फिर आप मेरा आंसर सुनें कि इसका सही आंसर क्या है, और आप फिर आप ये देखें कि आउट ऑफ 20 क्वेश्चंस इन 20 प्रश्नों में से आपके कितने सवाल सही होते हैं। जैसे जैसे आपके सवालों की सही होने की संख्या बढ़ती चली जाएगी, आपकी जो प्रैक्टिस है वो भी बहुत अच्छे से होती चली जाएगी। गाइस बताना चाहूँगा, lower PCS mains, FRO mains और RO RO advocate general mains के एग्जाम के लिए फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है और Test Series चल रही है। तो जो भी विलिंग कैंडिडेट्स हैं जो चाहते हैं कि वो अपनी Test Series के थ्रू अपनी परफॉर्मेंस टेस्ट करें एग्जाम में जाने से पहले, तो वो मुझे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। और साथ साथ वो स्टूडेंट्स जो चाहते हैं कि करंट अफेयर्स की जो पीडीएफ, जो डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स आते हैं, जिसमें अभी जो UPPSC का Prelims हुआ है उसमें से कई सारे सवाल आए हैं, जो करंट अफेयर्स की पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जा रही है, करंट अफेयर्स जो प्रोवाइड किए जा रहे हैं डेली बेसिस पे, तो उसमें से कई सारे सवाल सीधे सीधे एग्जाम में पूछे गए हैं, उनका प्रूफ भी मैंने दिया है। तो नेशनल इंटरनेशनल सभी तरह की न्यूज़ उसमें कवर की जाती हैं, हिंदी और English दोनों मीडियम में। तो जो कैंडिडेट्स चाहते हैं कि उन पीडीएफ को लें तो वो भी मुझे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है प्रिवेंटिव डिटेंशन पे। प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब ये होता है कि जब कोई, जब कानून या सरकार जो है या पुलिस जो है किसी पर्सन को डिटेन कर लेती है, किसी पर्सन को अरेस्ट कर लेती है इस बिना पे कि हो सकता है ये पर्सन आगे चल के अराजकता फैलाए, यानी कि जो लड़ाई है वो करवा दे देश के अंदर, तो या कोई ऐसे गलत काम करे, कोई टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करे, तो अगर आप किसी पर्सन को बिना उसके कुछ किए पहले ही अरेस्ट कर लेते हैं तो उसको हम कहते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन, यानी कि हमने उसको प्रिवेंट कर दिया, हमने उसको रोक दिया कि वो कोई हानि ना पहुंचा पाए। तो 1950 में सबसे पहले प्रिवेंटिव डिटेंशन बिल भारतीय पार्लियामेंट में किसने पेश किया था, इस चीज़ का सवाल पूछा जा रहा है। तो ये सरदार पटेल ने, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उस टाइम पे जो होम मिनिस्टर रहे, तो उन्होंने इसको पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सा अधिनियम, कौन सा एक्ट ऐसा है जो anarchical and revolutionary crimes act of 1919 है, यानी कि अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम 1919 है। तो किस एक्ट को ये कहा जाता है, तो ये रॉलेट एक्ट को कहा जाता है। तो रॉलेट एक्ट जब 1919 में आया था तो उसका जो ऑफिशियल नाम था, उसका ऑफिशियल नाम anarchical and revolutionary crimes act 1919 था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि how many states and union territories were created after the recommendations of states reorganisation commission formed in 1953। तो जब स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन की स्थापना हुई उन्नीस सौ तिरपन में, तो जब उसने जब उन्नीस सौ छप्पन में अपनी रिपोर्ट दी तो उसके बाद कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, ये सवाल पूछा जा रहा है। तो चौदह राज्य बने थे और छः केंद्र शासित प्रदेश बने थे, यानी कि बी ऑप्शन इसका सही होगा, फोर्टीन स्टेट्स और six union territories. Next question आता है कि एक्सटर्नल अफेयर्स और कॉमनवेल्थ रिलेशंस का जो पोर्टफोलियो है ये पहली कैबिनेट में जब भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो उसके बाद जब पहली कैबिनेट बनाई गई तो उसके बाद एक्सटर्नल अफेयर्स और कॉमनवेल्थ रिलेशंस का जो पोर्टफोलियो था ये कि, ये जो मंत्रालय था ये किस मिनिस्टर के पास गया, यानी कि स्वतंत्र भारत की पहली कैबिनेट में विदेश मामलों और राष्ट्रमंडल संबंधों का पोर्टफोलियो किसके पास था, तो ये जवाहरलाल नेहरू के पास था। एक्सटर्नल अफेयर्स जो रखा था वो जवाहरलाल नेहरू ने अपने पास रखा था। नेक्स्ट आता है using powers enshrined in articles two and three. तो अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन में जो निहित शक्तियाँ हैं संविधान में, पार्लियामेंट इन चारों में से क्या काम कर सकता है, ये पूछा जा रहा है आपसे। तो पहला तो ये है कि क्या वो नई टेरिटरीज़ को एडमिट कर सकता है as new state of India, क्या वो नए राज्य बना सकता है, नई टेरिटरीज़ को बिल्कुल बना सकता है। स्प्लिट और मर्ज एग्जिस्टिंग इंडियन स्टेट्स, क्या वो जो वर्तमान में जो भारतीय राज्य हैं क्या उनको तोड़ सकता है या किसी दो राज्यों को मर्ज कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। हमने देखा भी है कि आंध्र प्रदेश में से तेलंगाना को अलग किया गया, उत्तर प्रदेश में से Uttarakhand को अलग किया गया, बिहार में से झारखंड को अलग किया गया और मध्य प्रदेश में से छत्तीसगढ़ को अलग किया गया। तो वो जो किया गया है वो आर्टिकल टू और आर्टिकल थ्री की मदद से किया गया है। Alter the names and boundaries of existing Indian states की जो नाम हैं और बाउंड्री हैं स्टेट्स की उनको चेंज किया जाना, वो भी हम देख चुके हैं। पहले Uttarakhand का नाम उत्तरांचल रखा गया था दो हज़ार में जब ये बना था, और दो हज़ार सात में इसका नाम Uttarakhand कर दिया गया। तो ये नाम भी चेंज किए जा सकते हैं किसी भी स्टेट का। तो ये सब चीज़ें करी जा सकती हैं आर्टिकल टू और आर्टिकल के थ्री के तहत। तो इसका आंसर क्या होगा, D all of the above. तो ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सा आर्टिकल ऐसा है जिसके पास प्रोविजन है of participation of workers in the management of industries. तो इंडस्ट्रीज़ के मैनेजमेंट में वर्कर्स का पार्टिसिपेशन भी होना चाहिए, हमें इस चीज़ को बढ़ावा देना है। तो ये चीज़ किस आर्टिकल के तहत कही गई है? ये जो directive principles of state policy हैं, यानी देश के नीति निर्देशक सिद्धांत जो हैं, उनमें आर्टिकल फोर्टी थ्री ए जो है उसके अंदर ये वाली बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि in which case the Supreme Court for the first time limited the power of parliament. तो पूछा जा रहा है कि किस मामले में जो सर्वोच्च न्यायालय था उसने पहली बार संविधान में संशोधन करने की जो संसद की शक्ति थी उसको पहली बार सीमित किया था, यानी कि limited the power of parliament to amend the constitution for the first time, कि आप अपनी मन मर्जी से अमेंडमेंट नहीं कर सकते कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो पहला कौन सा सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था जिसमें जो पार्लियामेंट की पावर थी कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की, संविधान को संशोधन करने की, उसकी शक्ति पे सीमित करने की कोशिश की गई थी, उसकी शक्ति को सीमित करने की कोशिश की गई थी। तो ये मिनर्वा मिल्स केस था क्या? नहीं, मिनर्वा मिल्स नहीं था, ए के गोपालन भी नहीं था, ये गोलकनाथ केस था। तो सेवेंथ का सी आंसर होगा, Golaknath versus state of Punjab का जो केस था वो इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एट्थ क्वेश्चन कि इनमें से कौन से फीचर्स जो हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वो यूनिटरी फीचर्स हैं, यानी कि एकात्मक फीचर्स हैं, कि जो भारत सरकार को एकात्मक, क्योंकि भारत सरकार एकात्मक भी काम करती है और संघात्मक भी काम करती है, यानी कि यूनिटरी भी काम करती है और फेडरल भी काम करती है। तो कब यूनिटरी करती है कब फेडरल करती है ये हमें पता होना चाहिए। तो अभी चार ऑप्शंस दिए हुए हैं आपको और इन चार में से आपको देखना है कि कौन कौन से यूनिटरी फीचर्स हैं। तो स्ट्रॉन्ग सेंटर, बिल्कुल सही बात है, अगर केंद्र मजबूत होगा तो वो यूनिटरी का फीचर है। No equality of state representation, ये भी सही बात है कि स्टेट का जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें इक्वालिटी नहीं है। जिस तरह से अमेरिका में हर स्टेट की दो सीट्स हैं वहाँ की राज्यसभा में या वहाँ की जो काउंसिल ऑफ स्टेट्स है, तो वहाँ की जो काउंसिल ऑफ स्टेट्स है जिसको सीनेट कहा जाता है, तो उसमें वहाँ पे अगर पचास राज्य हैं यूएसए में तो पचास राज्यों के पास हर इस राज्य के पास दो सीटें हैं, चाहे कोई राज्य बड़ा हो चाहे कोई राज्य छोटा हो, तो यानी सबके पास इक्वल रिप्रेजेंटेशन है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। भारत में जो राज्य जितना बड़ा है, जहाँ पे जितनी ज़्यादा जनसंख्या है, उसके हिसाब से ही राज्यसभा के मेंबर चुने जाते हैं। यूपी में ज़्यादा जनसंख्या सबसे ज़्यादा है तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा मेंबर चुने जाते हैं वहाँ पे राज्यसभा के, और जिस राज्य में सबसे कम जनसंख्या होगी उस राज्य से सबसे कम निकल के आएगा राज्यसभा का मेंबर। जिस तरह से अगर आप यूपी में देखेंगे तो यूपी में अराउंड थर्टी वन निकल के आते हैं, थर्टी वन या थर्टी थ्री, और Uttarakhand में देखेंगे तो Uttarakhand में सिर्फ तीन निकल के आते हैं कि तीन ही राज्यसभा के मेंबर हैं। तो इसलिए इक्वालिटी नहीं है स्टेट रिप्रेजेंटेशन में, बिल्कुल सही बात है, ये भी एक यूनिटरी फीचर है। इमरजेंसी प्रोविजन, बिल्कुल सही बात है, अगर इमरजेंसी लगा दी जाती है, जिस टाइम पे 1975 के टाइम पे इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने इमरजेंसी लगाई थी, तो उस टाइम के बाद उस टाइम पे क्या हुआ था कि सारी की सारी जो ताकतें थी वो केंद्र सरकार के पास पहुंच गई थी और केंद्र सरकार सीधे सीधे काम कर रहे थे प्रधानमंत्री के कहने पे, राष्ट्रपति जो काम कर रहे थे वो प्रधानमंत्री के कहने पे काम कर रहे थे। तो सारी ताकत किसके पास आ गई थी? केंद्र के पास आ गई थी। इससे इमरजेंसी प्रोविजन के वजह से स्टेट्स के पास पावर नहीं रहती है। और ऑल इंडिया सर्विसेज, सिंपल सी बात है, ऑल इंडिया सर्विसेज तो बनी इसलिए है कि ऑल इंडिया सर्विसेज बनी है कि जो I A S, I P S officers हैं या इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के ऑफिसर्स हैं, वो सभी ऑफिसर्स केंद्र सरकार की तरफ से जाए जाते हैं राज्य सरकारों में, लेकिन राज्य सरकारों के तहत वो काम करते हैं, लेकिन सीधे अपॉइंटमेंट वो किनके थ्रू करते हैं? वो करते हैं केंद्र सरकार के थ्रू। तो ये चारों ही फीचर ऐसे हैं जो यूनिटरी फीचर्स हैं, तो इसलिए डी इसका आंसर होगा all of the above. Next है कि इनमें से कितने दिन पहले नोटिस देना पड़ता है अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का इम्पीचमेंट हो, तो अगर उनका महाभियोग चलाना हो राष्ट्रपति पे तो कितने दिन पहले नोटिस दिया जाता है? चौदह दिन पहले नोटिस दिया जाता है, तो बी आंसर इसका सही होगा चौदह दिन। नेक्स्ट आता है कि इनमें से प्रेसिडेंट के पास कौन सी पार्डनिंग पावर नहीं है, कि इनमें से कौन सी एक पार्डनिंग पावर यानी कि क्षमादान करने की जो ताकत है राष्ट्रपति के पास कौन सी नहीं है। तो पार्डन है, कम्यूटेशन भी है, रिमिशन भी है, कंटिन्यूएशन नहीं है, तो ओनली फोर्थ यानी कि सी इसका आंसर होगा कि फोर्थ जो है कंटिन्यूएशन जो है वो नहीं है। तो आपको वहाँ पे एग्जाम में ये भी ध्यान रखना है कि पूछा क्या गया है, पूछा ये गया है कि कौन सी पावर है या कौन सी पावर नहीं है, यानी ये जो नॉट लिखा हुआ है यहाँ पे, इस चीज़ का भी ध्यान देना है कि क्वेश्चन पूछा क्या गया है। हम जल्दबाजी में क्या करते हैं, हमें लगता है कि वो ये पूछ रहा है कि कौन सी ताकतें हैं। अगर यहाँ पे ओनली वन एंड टू की जगह यहाँ one two three, one two and three भी लिखा होता तो आप कोई स्टूडेंट होते कि वो इस पर टिक लगा देते कि भाई ये तीनों पावर्स तो हैं, लेकिन पूछा ये नहीं गया कौन सी पावर्स हैं, पूछा गया कौन सी पावर नहीं है। नेक्स्ट आता है कि इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन ऐसा है, which of the following institution releases world economic outlook report. तो इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन ऐसा है जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट निकालता है? वर्ल्ड बैंक निकालता है क्या? नहीं। फेडरल रिजर्व नहीं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यस। तो आईएमएफ जो है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है, वो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी करता है। फिर अगला सवाल पूछता है कि इनमें से भारत में सबसे बड़ा बिगेस्ट बोरोवर कौन है, यानी सबसे बड़ा ऋणी कौन है, सब, जिसने सबसे ज़्यादा पैसा उधार ले रखा हो, तो वो है भारत सरकार। तो इंडियन गवर्नमेंट एक ऐसी गवर्नमेंट है, यानी कि भारत की सरकार के नाम पे बहुत सारा कर्ज है जो भारत सरकार ने ले रखा है दूसरे देशों से, जिससे कि अपने देशों में, अपने देश में हम क्या कर सकें, अपने देश में विकास के काम किए जा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इकोनॉमिक्स से सवाल है अगला कि which among the following is a nearest term to pay order. तो पे ऑर्डर के नियरेस्ट टर्म कौन सा है? तो पे ऑर्डर का नियरेस्ट टर्म है बैंकर्स चेक, यानी जो चेक होता है, बैंक का जो चेक होता है वो हम पे ऑर्डर के सबसे नज़दीक में रखते हैं। नेक्स्ट आता है भीम के ऊपर सवाल आ रहा है, जो भीम ऐप है यानी कि भारत इंटरफेस फॉर मनी, जिसको बनाया गया है एनपीसीआई के द्वारा, national payments corporation of India के द्वारा पेमेंट करने के लिए क्यूआर कोड से। तो ये इनिशिएटिव है जिससे कि हम पेमेंट कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन के द्वारा, बिल्कुल सही बात है। फिर ये यूपीआई के थ्रू चलता है, ये भी सही बात है, और उसको एनपीसीआई ने बनाया है, ये भी सही बात है। तो वन टू एंड थ्री यानी कि तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स ये सही हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि अभी हाल ही में कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स कि जो प्रधानमंत्री के द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई है सेतु भारतम प्रोग्राम, तो उसके ऊपर दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है आपको कि कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। अगर हम पहला स्टेटमेंट देखें तो पहला कहता है कि ये प्रोग्राम एनविसाज करता है, यानी कि इस प्रोग्राम के तहत हमने परिकल्पना की है कि हम पोर्ट्स को इनलैंड वाटरवे से जोड़ेंगे, यानी कि जो नदी, जो नदियों का रास्ता है, इनलैंड वाटरवेज है, भारत की धरती के अंदर जो नदियाँ हैं उनमें हम पोर्ट्स को जोड़ेंगे इससे। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं है। सेतु भारतम का मतलब क्या है कि सेतु बनाने हैं, हमें पुल बनाने हैं, कहाँ बनाने हैं? नेशनल हाईवेज़ के ऊपर हमें पुल बनाने हैं कि जो भी चीज़ें हमें कनेक्ट करनी है उसको कनेक्ट करना है नेशनल हाईवेज़ पे। तो पहला स्टेटमेंट गलत है और इसको ministry of road transport and highways चला रहा है, ये बिल्कुल सही बात है। तो आंसर कौन सा सही हो गया? पूछा गया है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, तो बी इसका सही आंसर है, ओनली टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what does monopoly by a business in the market exist. तो जो मोनोपोली होती है यानी कि एकाधिकार होता है, इसका क्या मतलब है? एकाधिकार का मतलब ये है कि मान लेते हैं मार्केट में कोई ऐसी चीज़ है जो सिर्फ एक ही व्यक्ति बेच रहा हो, तो उसको हम बोलते हैं ये तो इसकी मोनोपोली है, यानी कि इसका एकाधिकार है। तो many number of buyers and sellers are there, no. अगर कई सारे सेलर्स होंगे, कई सारे विक्रेता होंगे, तो फिर किस बात की मोनोपोली हुई, फिर तो कोई बात नहीं हुई। Homogeneous product exist in market, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। Unique product with only one seller exist in the market, ये बिल्कुल सही बात है कि कोई यूनिक प्रोडक्ट है और वो सिर्फ और सिर्फ एक ही सेलर के पास है और वही सेलर यानी कि वही विक्रेता हर सामान को बेच रहा है उस सामान को, तो मजबूरन हर आदमी को उसी से वो चीज़ खरीदनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the negotiable instruments are passed freely from one party to another. Economics का सवाल है कि अगर एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है यानी कि प्राक्राम्य लिखते हैं, अगर उनको हम पास करें फ्रीली एक पार्टी से दूसरे के पास in the same way as money, तो यानी कि वो पैसे की तरह ही ट्रांसफ़र की जाती है। टू बी नेगोशिएबल, अगर नेगोशिएबल होना है, जो लेटर ऑफ क्रेडिट है उसके अंदर क्या होना चाहिए, तो उसके अंदर एक ऐसा कंडीशनल प्रॉमिस होना चाहिए कि हम जब आप डिमांड करोगे तब हम आपको पे कर देंगे, और वो कोई भी समय हो सकता है, इसके लिए हमें कोई भी डेफिनेट समय उनको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो उसका आंसर डी होगा, conditional promise to pay on demand, कि जैसे ही आप डिमांड करेंगे हम आपको पे कर देंगे, और एट अ इनडेफिनेट टाइम, किसी भी टाइम पे जब आप डिमांड करेंगे हम आपको पेमेंट कर देंगे। नेक्स्ट आता है एटीन क्वेश्चन कि maximum amount of share capital issued by a company, वो मैक्सिमम से मैक्सिमम अमाउंट जिसका कोई भी कंपनी शेयर कैपिटल इशू करती है, तो वो कंपनी का जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है उसको उसमें क्या कहा जाता है, उसमें उसको कहा जाता है रजिस्टर्ड कैपिटल। इतना आपको ध्यान रखना है, यानी कि पंजीकृत पूंजी कहा जाता है। उसके बाद एक क्वेश्चन आ रहा है, with reference to the currency stock of India which of the following include the narrow money. अब देखिए दो तरह के पैसे होते हैं, अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है अच्छे से, एक होता है नैरो मनी और एक होता है ब्रॉड मनी। तो नैरो मनी कौन से पैसे होते हैं? नैरो मनी वो होते हैं कि जो करेंसी लोगों के पास होती है और डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं, उनको हम नैरो मनी कहते हैं। यानी कि currency held by the public और डिमांड डिपॉजिट्स, ये सब नैरो मनी है। टाइम डिपॉजिट्स ब्रॉड मनी होती है, या जो टाइम डिपॉजिट्स हैं वो नैरो मनी में नहीं आते। तो वन एंड टू ओनली इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि नाइनटीन्थ का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कंसिडर द फॉलोइंग इवेंट्स या एलिमेंट्स पूछ रहा है कि चार आपको चीज़ें दे रखी हैं और उसमें से आपको पूछा गया है कि इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें स्टार्टअप के अंदर आपको मिलेंगी, यानी कि स्टार्टअप इकोसिस्टम के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें मिलेंगी। तो एंजल इन्वेस्टर्स मिलते हैं क्या? बिल्कुल सही बात है। तो एंजल इन्वेस्टर्स वो इन्वेस्टर्स होते हैं, एंजल इन्वेस्टर्स जैसे ही नाम बता रहा है कि कोई एंजल है, एंजल यानी कि कोई एक एंजल आया और वो ही वहाँ पे आके आपको एक आ, कुछ पैसे दे के चला गया। इस तरह से मान के चलिए कि एंजल के रूप में कोई पर्सन आता है और आपसे कहता है कि भाई मुझे आपकी कंपनी से कोई मतलब नहीं है, मैं तो अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप मुझे इस पर क्या प्रॉफिट में रिटर्न देंगे आप मुझे वो बताइए। तो आपको उस टाइम पे पैसे की ज़रूरत भी थी आपकी कंपनी को, क्योंकि आप नया स्टार्टअप बना रहे थे, इसलिए वो पर्सन आपके लिए क्या हो गया, एक तरह से एंजल हो गया, यानी कि दूत हो गया, भगवान का दूत हो गया। नेक्स्ट होता है इंक्यूबेटर्स और तीसरा है क्राउड फंडिंग, यानी कि आप लोगों से पैसे इकट्ठा करेंगे। सीड एक्सेलरेटर्स इसके अंदर नहीं आते हैं। तो कौन-कौन से एलिमेंट ऐसे हैं जो इकोसिस्टम के, स्टार्टअप इकोसिस्टम के पार्ट हैं? तो one two and three only इसका पार्ट हो जाएगा, एंजल इन्वेस्टर्स, इंक्यूबेटर्स और क्राउड फंडिंग। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है।
तो ये थे आज के ट्वेंटी क्वेश्चंस गाइस, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको आप कवर कर लीजिएगा। कोई भी डाउट आता है आपको तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए, और ये भी बताइए कि आपके बीस सवालों में से कितने सवाल सही हुए, तो आप ये भी बताइए कि आपके कितने आंसर सही हो रहे हैं, तो वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। देखिए गाइस, ये आपको करना होगा, अगर आप इस तरह से भावना नहीं रखेंगे अपने अंदर कॉम्पिटिशन की तो एग्ज़ाम निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अंदर से, अपने अंदर से ये भावना आनी चाहिए कि हम ये देखें जब ये रोज़ बीस सवाल आते हैं कि इन बीस सवालों में हमारी तैयारी कितनी है और हम कितने अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो जितनी अच्छे से अच्छे आपकी प्रिपरेशन होती रहेगी और डेली बेसिस पे जब ये सवाल आएंगे, डेली जब आप इन सवालों को करेंगे और जिस दिन आपके सवाल ऐसे होने लगेंगे कि बीस में से बीस सही होने लगे हैं, बीस में से उन्नीस सही होने लगे हैं, तब आप मान के चलिए कि आप अपने एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.